नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, कैसे हो आप सब। और दोस्तों इस भर्ती के बारे में मैंने आपको पहले भी वीडियो में बता दिया था और चलिए ये हमारे गृह जिला का है तो इसलिए इसका एक और वीडियो बनाना जो है बनता है। तो देख लीजिए, केंद्रीय विद्यालय जांजगीर में दोस्तों ये भर्ती जो है निकली हुई है। संविदा शिक्षकों अनुबंध के आधार पर चल साक्षात्कार सूचना, जो कि दोस्तों 6 फरवरी 2024 को यहाँ पर है। साक्षात्कार हेतु इच्छुक एवं योग्य अभ्यर्थी अपने सभी मूल प्रमाण पत्रों में छाया प्रति स्वप्रमाणित तथा पासपोर्ट फोटो के साथ 8 बजे उपस्थित रहें। पद देख लीजिए, यहाँ पर स्नातकोत्तर शिक्षक है, उसके बाद मिडिल स्कूल टीचर है और उसके बाद प्राथमिक शिक्षक है, उसके बाद कंप्यूटर शिक्षक का भी दोस्तों यहाँ पर पोस्ट है। साक्षात्कार की तिथि को 8 से 8:30 बजे तक पंजीयन करा सकते हैं। शैक्षिक योग्यता, वेतन एवं सेवा शर्तों तथा विस्तृत जानकारी के लिए वेबसाइट का अवलोकन करें। और यही कहना चाहिए, मेन चीज़ है। यहाँ देख लीजिए, स्नातकोत्तर शिक्षक पीजीटी के लिए क्या होना चाहिए, आपको बीएड होना चाहिए फर्स्ट कंडीशन। उसके बाद संबंधित विषय में क्या होना चाहिए, 50% मिनिमम जो स्नातकोत्तर होना चाहिए, ठीक है ना, या उसके समकक्ष होना चाहिए। देख लीजिए यहाँ पर रसायन, भौतिक, जीव विज्ञान में फॉर्म भर रहे हैं तो जीव विज्ञान में कहना चाहिए स्नातकोत्तर में 50% से ज़्यादा आपके अंक होना चाहिए। समेकित मानदेय प्रति माह है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ। साक्षात्कार तिथि 6 फरवरी। कंप्यूटर विज्ञान, इसको समझ लीजिए, देखिए बी बी टेक होना चाहिए कंप्यूटर आईटी में, या एमएससी एमसीए होना चाहिए कंप्यूटर में, या बीएससी बीसीए या इक्विवेलेंट, ठीक है ना, ये ग्रेजुएशन है। इसके साथ post graduation degree in computer science from a recognised university, ठीक है ना। तीन ठो योग्यता हो गया, पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। बीएससी के साथ पीजी होना चाहिए, सीधी सी बात, लेकिन पीजी कंप्यूटर साइंस में होना चाहिए। और B level from DOEACC and post graduate degree in any subject, ये चौथा क्वालिफिकेशन है। बी लेवल योग्यता होना चाहिए जो है संस्था से, या और उसके साथ जो है पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में, ठीक है। या C level from DOEACC, ministry of information and communication technology and graduation, C level का कोर्स होना चाहिए, उसके साथ जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए। ये तीन के बाद चार हो गया, ये पाँच हो गया। पेमेंट दोस्तों यहाँ पर थोड़ा गलत लिख दिया, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ पेमेंट है। अगला है टीजीटी, तो टीजीटी के लिए क्या है, देखिए मिडिल स्कूल टीचर, आपको सी टेट जो है दूसरा पेपर उत्तीर्ण होना चाहिए। इसके साथ आपको देखिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से संबंधित विषय में 50% अंकों के साथ स्नातक उपाधि या समकक्ष होना चाहिए, और उसके बाद दोस्तों बीएड की उपाधि या समकक्ष होना चाहिए। इसमें है क्या चीज़, तो देख लीजिए टीजीटी सामाजिक विज्ञान के लिए इतिहास, भूगोल, राजनीति और शास्त्र में कोई दो विषय अनिवार्य है, जिसमें से इतिहास या भूगोल जरूर होना चाहिए। टीजीटी विज्ञान के लिए आपको जो है बीएससी होना चाहिए। टीजीटी अंग्रेजी, हिंदी एवं गणित, ठीक है ना, स्नातको स्नातक से संबंधित विषय के लिए 3 वर्षों तक लगातार अध्ययनरत होना चाहिए। जैसे कि अंग्रेजी में आप फॉर्म डाल रहे हैं तो कहना चाहिए सीधी सी बात, ग्रेजुएशन में 3 साल आप अंग्रेजी एक मेन सब्जेक्ट के रूप में पढ़े हो। पेमेंट है छब्बीस हज़ार दो सौ पचास। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर देख लीजिए, तो यहाँ पर क्या क्या योग्यता मांगा गया है, बी बी टेक, संगणक विज्ञान या आईटी या कंप्यूटर साइंस या आईटी बोला जा रहा है, बीएससी कंप्यूटर साइंस या IT में, बीसीए, एमसीए, ठीक है ना, और एमएससी, ये इतनी योग्यता है, समझ लीजिए, ठीक है ना। या PGDCA होना चाहिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय के साथ विज्ञान में स्नातक अथवा स्नातकोत्तर की उपाधि, समझ लीजिए ना, देख लीजिए PGDCA के साथ आपको विज्ञान में ग्रेजुएशन या फिर पीजी होना चाहिए, ठीक है। ये दूसरा योग्यता है, ये पहला है, ठीक है। ये तीसरा देख लीजिए, डीओसीएसीसी में ए लेवल के साथ किसी विषय में पीजी की उपाधि, अर्थात इसमें ए लेवल कोर्स होना चाहिए और उसके साथ एक पीजी होना चाहिए। ये एक, दो और तीसरा ये योग्यता हो गया। पेमेंट है प्राथमिक कक्षा के लिए इक्कीस हज़ार दो सौ पचास और माध्यमिक के लिए छब्बीस हज़ार दो सौ पचास। प्राथमिक शिक्षक पीआरटी देख लीजिए तो फिफ्टी परसेंट के साथ आपको जो है बारहवीं कक्षा पास होना चाहिए। उसके बाद सी टेट फर्स्ट पेपर उत्तीर्ण होना चाहिए और उसके बाद दो साल का आपको दोस्तों जो है बुनियादी शिक्षा जो प्रशिक्षण है वो उत्तीर्ण होना चाहिए, डी एड बी एड या अन्य किसी भी नाम से उसको जाना जाता हो। इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये पेमेंट है। नर्स महिला है दोस्तों, नर्सिंग में स्नातक होना चाहिए, बीएससी नर्सिंग या नर्सिंग में तीन वर्षीय डिप्लोमा एवं छत्तीसगढ़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 2003 के तहत वैलिड रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। सात सौ पचास सभी कार्य दिवसों में, तो मान के चलिए अगले हिसाब से देखा जाए तो बीस हज़ार के आसपास इनका जो है पेमेंट जो है बन के आएगा। काउंसलर है तो देख लीजिए साइकोलॉजी में आपका जो है योग्यता होना चाहिए, बाकी इसको पढ़ लीजिएगा। अगला है दोस्तों खेल प्रशिक्षक, तो देख लीजिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से संबंधित विषय में फिफ्टी परसेंट अंक साथ स्नातक की उपाधि या समकक्ष। और योग प्रशिक्षक के लिए योग प्रशिक्षण में न्यूनतम एक वर्षीय डिप्लोमा। दोस्तों योग के लिए बहुत सारे लोग जो है सुंदरलाल शर्मा से किए हुए हैं। बढ़िया पेमेंट है इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपया। स्पेशल एजुकेटर दोस्तों, ये स्पेशल एजुकेशन में जिन लोगों ने कहना चाहिए डी एड या बी एड किया होगा उन लोग के लिए ये जो है पद है दोस्तों। इक्कीस हज़ार दो सौ पचास इनका पेमेंट है। आगे बढ़ते हैं, स्पेशल एजुकेशन में देख लीजिए बहुत सारा चीज़ यहाँ पर दिया हुआ है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। Junior diploma in teaching the deaf है, बहुत सारी चीज़ें हैं। और ये है प्रशिक्षित बाल वाटिका शिक्षक, तो देख लीजिए इसमें सीनियर सेकेंडरी अर्थात बारहवीं या equivalent from a recognised board with at least fifty percent marks. उसके साथ देख लीजिए ना, पहला ये हो गया, दूसरा ये भी होना चाहिए साथ में diploma in nursery teacher education, pre school education, early childhood education programme और during of not less than two year और B Ed nursery from N C T recognised institution. इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये दोस्तों पेमेंट है। इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और सभी पदों के लिए कंप्यूटर का व्यवहारिक ज्ञान होना चाहिए। हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा में अध्यापन की दक्षता होना चाहिए। अलग अलग पद हेतु अलग अलग पंजीयन कराना होगा। प्राथमिक एवं स्नातक पदों के लिए सी टी ई टी पास अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। तो ये पास होंगे ना तो यहाँ पर दोस्तों आप जरूर उपस्थित होइएगा। यहाँ पर इसको समझ लीजिए, हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा में अध्यापन की क्षमता होना चाहिए, ये जनरली होता है, इसमें कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इसमें इच्छुक हैं तो देख लीजिए ये फॉर्म दिया हुआ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, इसको आप भर लीजिएगा। भरने के बाद आप आठ बजे वहाँ पर सुबह पहुँच जाइएगा छः फरवरी के।
और दोस्तों उसके बाद वहाँ रजिस्ट्रेशन वगैरह होगा, ज़रूरत पड़ेगा तो वहाँ परीक्षा लिया जाएगा और उसके बाद दोस्तों आपका साक्षात्कार होगा और उसके बाद फिर सीधा आपको नियुक्ति मिल जाएगी। तो दोस्तों ये रही पूरी जानकारी। वीडियो आपको पसंद आया तो please subscribe the channel, share the video. Thank you, धन्यवाद।